हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे ज्योग्राफी का चैप्टर सेवन और इस चैप्टर का नाम है Europe location and physical features. ये यूरोप क्या होता है, क्या आपको पता है? नहीं पता? तो चलो मैं आपको पहले बताता हूँ कि यूरोप क्या होता है, और अगर आपको पता है यूरोप क्या होता तो यार सुन लो, क्या दिक्कत है सुनने में, ठीक है। तो चलो मैं बताता हूँ यूरोप क्या होता है। आप इस इमेज को ध्यान से देखो, ये है हमारा अर्थ, ठीक है, और हमारे अर्थ पे ना टोटल सेवन कंटिनेंट्स हैं, ठीक है, और उनके नाम है Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अगर हम काउंट करें तो ये कितने हुए? One two three four five six seven. तो जो टोटल कंटिनेंट्स होते हैं ना हमारे अर्थ पे, तो वो है सेवन, और हमें पढ़ना है इस कंटिनेंट के बारे में, और इस कंटिनेंट का नाम है यूरोप, ठीक है। तो अब समझ में आया कि यूरोप क्या है। तो यूरोप एक कंटिनेंट है, ठीक है, और इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे इसका लोकेशन कि यूरोप है कहाँ पर भाई। तो लोकेशन पढ़ेंगे कि यूरोप कहाँ पर है और उसका Physical features. Physical features मतलब Physical features यानी कि यूरोप में कहाँ कहाँ माउंटेन्स हैं, कहाँ कहाँ पर रेगिस्तान है, कहाँ कहाँ पे नदियाँ हैं, ठीक है, और कौन कौन से मतलब जो मेन मेन सारे जो माउंटेन्स हुए, नदियाँ हुए, डेजर्ट हुई, तो ये सारी चीज़ों को पढ़ना है इस चैप्टर में, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा ये टॉपिक कि यूरोप क्या है और इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़नी है। अगर हो गया तो that's good. अब हम आते हैं अपने चैप्टर पे, और अगर नहीं आपको समझ में आया तो आप फिर से बैक कर लो थोड़ा सा वीडियो और फिर से मेरी बातों को सुन लेना, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Europe is one of the most densely populated, highly industrialized and urbanized continents of the world. Europe में बहुत डेंसली पॉपुलेटेड है, यानी कि यहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं। हाईली इंडस्ट्रियलाइज्ड, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हैं, यानी कि फैक्ट्रीज़ हैं। एंड अर्बनाइज्ड कंटिनेंट, और यहाँ पर शहरी क्षेत्र ना बहुत ज़्यादा हैं और गांव बहुत कम। यूरोप में गांव बहुत कम देखने को मिलेंगी और जो शहरी क्षेत्र है वो आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगी। Stretching over an area of 10 million square kilometer, it is the sixth largest continent, with only Australia being smaller than it. तो मैंने अभी आपको बताया था इस इमेज में कि हमारा टोटल सेवन कंटिनेंट होता है और मैंने साइज के अकॉर्डिंगली आपको बताया था। तो सबसे पहले तो सबसे बड़ा एशिया, फिर अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, फिर एंटार्क्टिका, उसके बाद होता है यूरोप। तो यूरोप हो गया सिक्स्थ नंबर पे, ठीक है, सिक्स्थ लार्जेस्ट कंटिनेंट। उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो यही बातें वहाँ पर लिखी गई है कि यूरोप जो है वो सिक्स लार्जेस्ट कंटिनेंट है। It is the third most populous continent after Asia and Africa, comprising 11% of the world population. और पॉपुलेशन के हिसाब से तो सबसे ज़्यादा एशिया में लोग रहते हैं, फिर अफ्रीका में लोग रहते हैं, उसके बाद ना यूरोप में लोग रहते हैं। तो थर्ड सबसे मोस्ट पॉपुलस कंटिनेंट कौन है? तो यूरोप है। Due to highly high population density, large volume of trade and highly developed industries, Europe is known as the most active of all the continents. और यहाँ पे इतनी पॉपुलेशन होने के कारण ना यहाँ पे बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ हैं और यहाँ पे बहुत सारे बिजनेसेस चलते हैं, जिसके कारण यूरोप को कहा जाता है most active of all the continents. मतलब सबसे ज़्यादा फैक्ट्रीज, सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग जो होता है वो यूरोप से होता है, इसीलिए इसे कहते हैं the most active of all the continents. Europe generates more international trade than any other continent. और सबसे ज़्यादा जो ट्रेडिंग होती है ना, यानी कि बिजनेस होती है एक कंट्री से दूसरे कंट्री में, तो सबसे ज़्यादा यूरोप से होता है। Of the world's leading trading company, six in are in Europe, namely France, Germany, the United Kingdom, Italy, the Netherland and Belgium. तो जो दुनिया के बड़े बड़े जो कंट्रीज़ हैं ना, पूरे दुनिया के, जहाँ से बहुत ज़्यादा बिजनेस होती है, तो उनमें से छः जो है ना, छः कंट्री वो यूरोप के हैं और उनके नाम हैं, सबसे पहला तो है जर्मनी, फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम जिसे कि हम लोग इंग्लैंड भी कहते हैं, फिर इटाली और नीदरलैंड और बेल्जियम। ठीक है, तो ये कुछ कंट्रीज़ हैं जो कि टॉप मोस्ट ट्रेडिंग कंपनीज हैं। Europe is among the highly industrialised continent of the world और सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री इन इसी कंटिनेंट में है। In fact Europe was the first continent to industrialise और ऐसा कहा गया है, ऐसा माना गया है कि यूरोप में ही सबसे पहले इंडस्ट्री लगा था और इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो सबसे पहले यूरोप में हुआ था। Led by the UK in the eighteen century और सबसे पहले यूके में हुआ था, यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम जिसे कि हम लोग इंग्लैंड भी कहते हैं। ठीक है, सबसे पहले फैक्ट्री वहीं पे सेटअप हुई थी। And as a result it has become the richest continent in the world today. और यही कारण है कि आज के ज़माने में सबसे रिच कोई कंट्री है तो कंटिनेंट है तो वो है यूरोप, और उसमें से भी अगर कोई रिच है तो वो है इंग्लैंड। ठीक है, इंग्लैंड यानी कि United Kingdom. The main reason for Europe prosperity include the following. तो इतने ज़्यादा समृद्ध है, इतने ज़्यादा अमीर है, तो इनके कुछ कारण हैं। ठीक है, तो उनके उस उन कारणों को हम पढ़ते हैं।
Its climate is neither too hot nor too cold. Europe का जो क्लाइमेट है ना वो ना ही ज़्यादा ठंड है और ना ही ज़्यादा गर्म है। तो आप बोलोगे तो क्या इंडिया में भी तो ऐसा ही होता है? तो इंडिया के केस में ऐसा नहीं होता। इंडिया में जब ठंड पड़ती है तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती और जब गर्मी पड़ती तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है ना। बट यूरोपियन कंट्रीज़ में क्या है, एक ना मॉडरेट सा टेम्परेचर रहता है, एकदम बाईस डिग्री, ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस, मतलब प्यारा सा प्लीजेंट वेदर होता है वहाँ पे। तो it is, its climate is neither too hot nor too cold. Second reason is there is not hot desert, वहाँ पे गर्म रेगिस्तान नहीं है कहीं पे। Most of the land is even and suitable for cultivation. और ज़्यादातर जो ज़मीनें हैं ना वहाँ पर वो खेती करने के लिए है और बहुत अच्छा ज़मीन है, मतलब उपजाऊ ज़मीन है वो। It is rich in mineral sources like coal and iron ore. और वहाँ पर बहुत सारे मिनरल्स मिल जाते हैं हमें। मिनरल्स यानी कि खनिज, हिंदी में कहते हैं खनिज, ठीक है, ध्यान रखना, खनिज कहते हैं। तो आ, उनसे क्या होता, तो खनिज को बोलते हैं इंग्लिश में ओर, ठीक है। तो आयरन ओर से ना हम लोग आयरन एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, तो आयरन ओर वहाँ पे बहुत ज़्यादा मिलता, और कोल भी, कोल यानी कि कोयला। क्लियर है ये सारे पॉइंट्स? देखता हूँ आगे भी कुछ पॉइंट्स है क्या। हाँ, आगे भी कुछ पॉइंट्स है। Its hilly and mountainous topography provide avenues for the generation of hydro electricity. तो यहाँ पर जो बड़े-बड़े पहाड़ है ना, तो वहाँ से पानी गिरते हैं, ठीक है, पहाड़ों से पानी निकलती, झरना निकलते हैं, फिर उससे नदियाँ बहती। तो यहाँ जो पहाड़ हैं ना, उसमें उन, उन लोगों ने क्या किया है कि उन लोगों ने हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट वहाँ पे सेटअप कर दिया है, ठीक है। ये hydro electric power plant I hope आप समझ गए होंगे। आ, देखो क्या होता है, जब पानी बहते हैं ना तो पानी को हम रोक लेते हैं, ठीक है, और आ, एक ना डैम जैसा बना देते हैं, फिर नीचे एक मोटर लगा देते हैं और बाद में उस पानी को छोड़ देते हैं, और फिर जब वो पानी गिरता ना तो वो मोटर घूमता, और जब वो मोटर घूमता तो उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता। तो यूरोप यूरोपियन कंट्रीज़ में ना बहुत सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट्स हैं। Even the remote part in the coastal area are accessible through the deep inlets. और यहाँ के जो कोस्टल एरियाज, कोस्टल एरियाज यानी कि समुद्र के किनारे जो शहर सब बसे हुए हैं, तो वहाँ पर भी जाना ना बहुत ही मतलब आसान है, ठीक है, जिसके कारण कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट होते हैं, मतलब वहाँ कोना कोना में ना डेवलपमेंट है, वहाँ पे गरीबी बहुत कम है, ठीक है। और आई होप आप गाड़ियों के नाम सुने होंगे, लैम्बोर्गिनी और जो भी मर्सिडीज़, तो ये सारे कंपनीज़ ना, ये सारे कंपनीज़ यूरोपियन है, ठीक है, जर्मनी में इनका गाड़ी बनता, ओके, ठीक है। आगे अब हम लोग देखते हैं लोकेशन कि भाई ये जो यूरोप है ये कहाँ पर इनका लोकेशन है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ते हैं। वैसे मैं आपको मैप में तो दिखा ही चुका हूँ ना।
अगर माइंड से उतर गया होगा तो एक बार आप फिर से देख लो। देखो यूरोप यहाँ पे है और हम लोग इसी के बारे में पढ़ रहे हैं कि ये सबसे ज़्यादा अमीर है, बहुत ज़्यादा यहाँ पैसा है, यहाँ का टेम्परेचर बहुत ही प्लीजेंट सा है, ना ही ज़्यादा ठंड ना ही ज़्यादा गर्म, ठीक है। तो अब इसके लोकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि ये है कहाँ पर आखिर, ठीक है। तो ये अब, अब हम लोग देखेंगे और आप देख रहे हो ना, ये हमारे कंटिनेंट पड़ोसी हैं इसके, ये एशिया यूरोप से सटा हुआ है। तो सारी चीज़ों को अब हम लोग पढ़ेंगे बुक में जो लिखा हुआ है उसे। Europe lies almost in the center of the northern hemisphere in the north temperate zone. I hope जब आपको मैंने चैप्टर थ्री पढ़ाया होगा तो आप वो वीडियो देखे होंगे। अगर नहीं देखे हैं ना तो आप जाकर यूट्यूब पर सर्च करो, आपको वो वीडियो मिल जाएंगे और वहाँ पर आप जाके देखो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्या होता है, ठीक है। वैसे मैं अभी एक बार फिर से बता दूंगा, बट आप जाकर देखना क्योंकि वहाँ पे मैंने टेम्परेट जोन के बारे में भी बताया था, ठीक है। तो आप जाकर वो वीडियो देखो ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिले, ठीक है ना, और आप ज्योग्राफी को अच्छे से समझो। तो चलो मैं टेम्परेट जोन तो यहाँ पर नहीं बता पाऊँगा अभी क्लियर से डिटेल्ड में, बट थोड़ा-थोड़ा मैं बता दूंगा, ठीक है। बट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्या होता है वो मैं आपको अभी समझा देता हूँ। चलो जी, ये वाली इमेज को आप देखो, ये क्या है, ये हमारा अर्थ है ना, ठीक है। तो अर्थ को जो बीचों बीच काटता है ना जो लाइन, उसे कहते हैं हम लोग इक्वेटर। ये सारी चीज़ मैंने पढ़ा रखे हैं, आप जाकर चेक करो वो वीडियो, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी, ठीक है। तो ये जो अर्थ के बीचों बीच जो अर्थ को दो इक्वल काट पार्ट में जो बांट देता है ना, उसे कहते हैं इक्वेटर, ठीक है। और अर्थ में ना हमेशा ऊपर वाला नॉर्थ होता और नीचे वाला साउथ होता, ठीक है। ऊपर हमेशा नॉर्थ होता और नीचे हमेशा साउथ होता, ठीक है। तो जब हम इसको इक्वल पार्ट में काट दिए हैं तो ऊपर वाला जो पार्ट होगा ना उसे हम लोग कहते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ऊपर वाले पार्ट में, और नीचे क्या होता है सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। तो यूरोप जो होता है ना, तो यूरोप कह रहा है कि ये पूरा जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है। ये पूरा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है यूरोप, और ये लाई करता है नॉर्थ टेम्परेट जोन में। Only a small part of its lies in the frigid zone. Frigid zone यानी कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से लेके आर्टिक रीजन तक था, ठीक है। आप ना tropic of Capricorn I hope आपको पता होगा। ओके ओके ओके, देखो यहाँ पे ना ये इमेज है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, और ये जो आर्टिक रीजन है, ठीक है, इ-, इसी, इसके बीच को बोलते हैं हम लोग, अ, ट्रॉपिक, ट्रॉपिक नॉर्थ, ठीक है। और जो फ्रिजिड जोन था ना, ये ऊपर वाला पार्ट, ठीक है। तो यूरोप की जो कुछ है पार्ट है ना, वो यहाँ पे है, ऊपर एकदम बहुत ऊपर, जिसे कि कहते हैं हम लोग फ्रिजिड जोन, ठीक है। Beyond the Arctic region it extend from 36 degree north to 72 degree north latitude and from 10 degree west to 60 degree east longitude.
तो आप पहले जान लो कि लॉन्गिट्यूड क्या होता है, लैटिट्यूड क्या, लैटिट्यूड क्या होता है। वैसे मैं बता, मैंने बत, मैं बता रखा हूँ आपको वो चैप्टर थ्री वाले वीडियो में, ठीक है। तो आप एक बार देख लेना, ठीक है। मैं हाईली रिकमेंड कर रहा हूँ कि आपको अगर नॉलेज लेनी है ना तो आप वो वीडियो जाकर देखना, आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगा ज्योग्राफी के बारे में, ठीक है। तो देखो, जब भी कोई आप मैप खोलोगे ना तो इसमें आपको ये एक लाइन दिखेगी। तो ये जो खड़े खड़े लाइन्स है ना, तो इसे कहते हैं हम लोग लॉन्गिट्यूड, ठीक है, लॉन्ग लॉन्ग लॉन्गिट्यूड, ठीक है। और ये जो लेटा हुआ लाइन है ना, इसे हम लोग कहते हैं लैटिट्यूड, ठीक है, इसे कहते हैं हम लोग लैटिट्यूड। तो आप ना अब इस लाइन को ध्यान से देखना, 36 डिग्री नॉर्थ से लेके 72 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, ठीक है। लैटिट्यूड यानी कि लेटा हुआ लाइन। आप अपना ध्यान बस लेटे हुए लाइन पे रखना, बाकी का चीज़ मैं समझाऊंगा, ठीक है। आपको बस मेरी बातें सुननी है। ये जो 36 डिग्री नॉर्थ है और 72 डिग्री नॉर्थ है, ये आप अपने माइंड में रखो, ठीक है। 36 था और 72 था ना, और आपको ध्यान रखनी है लैटिट्यूड में। तो आप देखो ये वाला जो है ये कौन सा लाइन है, ये लैटिट्यूड है ना, जो ये लेटा हुआ है, और यूरोप यहाँ तक है ना कम, करीब करीब। तो देखो यहाँ पर 50, यहाँ पर 40, तो यहाँ पर क्या होगा, इसके नीचे जहाँ तक यूरोप है समवेयर थर्टी सिक्स होगा ना, यहाँ तक अगर आप देखो तो यहाँ समवेयर थर्टी सिक्स होगा। तो इसका जो लैटिट्यूड है वो थर्टी सिक्स डिग्री से लेके सेवेंटी टू डिग्री है, ठीक है। तो देखो थर्टी सिक्स है, यहाँ पे एट्टी डिग्री ईस्ट है, तो यहाँ पे सेवेंटी टू डिग्री समवेयर यहाँ पे होगा। देखो यहाँ पे सेवेंटी टू डिग्री होगा, ठीक है। अगर आपके पास एटलस है ना तो आप अपने एटलस को खोल लो और जो चीज़ मैं आपको इस मैप में एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना, वो चीज़ आप अपने एटलस में देखना, तो आपको नज़र आएगा कि जो यूरोप है ना वो फैला हुआ है thirty six degree thirty six degree east से लेके सेवेंटी टू डिग्री ईस्ट तक, सॉरी नॉर्थ तक, ठीक है। Seven thirty six degree north से लेके सेवेंटी टू डिग्री नॉर्थ तक, ठीक है, लैटिट्यूड। और इसका वैसे ही लॉन्गिट्यूड आप चेक करना अपने एटलस पे, टेन डिग्री वेस्ट से लेके सिक्सटी डिग्री ईस्ट तक। Okay, now in terms of shape, shape के अनुसार Europe look like a peninsula, ठीक है। पेनिनसुला बोलते हैं एक बहुत बड़ी ज़मीन जो तीन ओर से पानी से घिरी हुई हो, ठीक है। तो अगर आप इंडिया का मैं भी मैप देखोगे ना तो आपको दिखेगा कि इंडिया भी तो तीन तरफ से घिरी हुई है पानी से, तो इसीलिए हम लोग पता है इसे क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं इंडियन पेनिनसुला, ठीक है। तो सेम इसी तरीके से ना यूरोप भी पेनिनसुला है एक, क्योंकि वो तीन ओर से पानी से घिरा हुआ है। सो I am hoping कि पेनिनसुला क्या होता है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। In terms of shape Europe look like looks like a peninsula, land mass surrounded by water on three side. ऐसा ज़मीन जो तीन ओर से पानी से घिरे हुए हों उसे हम लोग पेनिनसुला कहते हैं।
Extending westward of Asiatic landmass, it is in fact a collection of connected peninsulas and therefore called peninsula of peninsulas. इसीलिए यूरोप को कहा जाता है पेनिनसुला ऑफ पेनिनसुलाज, क्योंकि ये बहुत सारे पेनिनसुला से मिलकर बने हुए हैं। ठीक है, मैं आपको अभी मैप में शो करता हूँ, आप ध्यान से देखो, ये है यूरोप का मैप। ठीक है, तो अगर आप देखोगे तो ये वाला पार्ट हो गया, आप देख रहे हो ना, इधर भी पानी, इधर भी पानी और इधर भी पानी, तो ये तीन ओर से पानी से घिरे हुए हैं ना, तो इसे पेनिनसुला कहते हैं। ठीक है, आप अगर इसे देखोगे तो इधर भी पानी, इधर भी पानी और इधर भी पानी, तो ये भी तीन ओर से घिरे हुए हैं, तो इसे भी पेनिनसुला बोलेंगे। और अब इसे देखो, इटली को देखो, ठीक है, यहाँ पे राहुल गांधी का नानी घर है। <laughs> ठीक है, तो इधर भी पानी, इधर भी पानी और इधर भी पानी है ना। अब आप ये वाले पार्ट को देखो, इधर भी पानी, इधर भी पानी और इधर भी पानी। और अभी मैं आपको सिखाया कि ऐसा ज़मीन जो तीन ओर से पानी से घिरे हुए हो, वैसे ज़मीन को क्या कहते हैं? पेनिनसुला। ठीक है, और अब देखो इतने सारे पेनिनसुला हैं, इसीलिए यूरोप को, यूरोप के इस पार्ट को कहा जाता है पेनिनसुला ऑफ पेनिनसुलाज। ठीक है, क्योंकि इधर पेनिनसुला ही पेनिनसुला भरे हुए हैं। ठीक है, तो this is because the seas have penetrated deep into the land and have led to the formation of smaller peninsulas. और बोला इस, ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि जो समुद्र है ना वो शहर के बहुत अंदर तक घुस गए हैं, जिसके कारण कि पेनिनसुला बन गया है। फिर है आगे, The two largest of these are mainland Europe and Scandinavia to the north, separated from each other by the Baltic Sea. The three small, smaller peninsula, uh, Iberia, Italy and Balkans. ठीक है, ये सारे चीज़ को मैं आपको मैप में शो करूँगा और सभी चीज़ को अच्छे से ध्यान से बताऊँगा। ठीक है, और मैं ऐसा होप कर रहा हूँ कि ये सारी चीज़ आपके लिए नए होंगे। ठीक है, तो आप ध्यान से समझना बातों को। ठीक है ना। Emerges from the southern margin and of the mainland into the Mediterranean Sea, which separate Europe from Africa. ठीक है, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर लिखा गया है कि, अ, the two largest of these are mainland Europe and Scandinavia to the north, separate from each other by the Baltic Sea. तो कह रहा है कि ये जो स्कैंडिनेविया है ये अलग हो जाता है यूरोप के मेनलैंड से, और इसे जो अलग करता है ना उसे कहते हैं बाल्टिक सी। ओके, अब मैं आपको इमेज दिखाता हूँ और आपको समझाने का कोशिश करता हूँ, आप समझना, आप दिमाग को बड़े ही काम से शांत रखना। ठीक है, शांत। ये है आपके सामने यूरोप का मैप। ठीक है, तो देखो ये तो कुछ मेन लैंड हो गया ना, ये इंपॉर्टेंट ज़मीन सारे मेन लैंड्स है।
और ये जो तीन कंट्री है ना, इनके नाम है नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ठीक है। इसे ही कहते हैं हम लोग स्कैंडिनेविया कंट्री, ठीक है। और इस ये अलग होता है मेनलैंड से, और इसे अलग जो कहते हैं उस समुद्र का नाम मैंने क्या बताया, उस समुद्र का नाम है बाल्टिक सी। और देखो बाल्टिक सी यहाँ पे है, देखिए आपको बाल्टिक सी। तो बाल्टिक सी जो है वो स्कैंडिनेविया को मेनलैंड से अलग करता है। क्लियर हो गया। और अगर आप देखो ये स्कैंडिनेवियाई कंट्री को, तो आपको दिखेगा कि ये तीन ओर से पानी से घिरे हुए हैं, वन टू एंड थ्री, ठीक है। तो इसीलिए ये क्या है, ये भी एक पेनिनसुला है, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई कि स्कैंडिनेवियाई को अलग करता है मेनलैंड से Baltic Sea. Clear. Now I will come in the I will come to the next point, okay. तो अभी हमने जस्ट पढ़ा the two largest of these are mainland Europe and Scandinavia to the north, separated from each other by the Baltic Sea. The three, आ, ये क्लियर हो गया ना। अब आगे पढ़ता हूँ, आगे अब सुनना। The smaller peninsula Iberia, Italy and Balkan, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि पहले है कहाँ पे आइबेरियन पेनिनसुला, इटालियन पेनिनसुला और Balkan peninsula. Emerges from the southern margin of the mainland into the Mediterranean Sea, ठीक है। अब ध्यान रखना मेडिटेरियन सी और आइबीरिया, इटाली और बाल्कन, ये माइंड में रखना, ठीक है। तो अभी हमने ऊपर के पार्ट को क्लियर कर दिया, ठीक है। ऊपर और कुछ नहीं है, ऊपर फिर पोल है, नॉर्थ पोल, ठीक है। अब हम लोग नीचे देखते हैं। तो आप देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है एक कंट्री फ्रांस, एक कंट्री स्पेन, फिर एक हो गया पोर्तुगल, ठीक है। और अब छोटू सा कंट्री यहाँ पे एंडोरा दिखा है यहाँ पे आपको, यहाँ पे रेड कलर से है ना, तो यहाँ पे फ्रांस, एंडोरा, स्पेन और पोर्तुगल, ठीक है। तो ये सभी कंट्री को ही हम लोग कहते हैं आइबीरी आइबेरियन पेनिनसुला में, ठीक है। ये सारे कंट्रीज कौन से पेनिनसुला में है? आइबेरियन पेनिनसुला में है। और पेनिनसुला का मतलब मैंने बताया था कि ऐसा ज़मीन जो पानी से तीन ओर से घिरे हुए हैं। तो चलो देखता हूँ किधर से ये तीन ओर से घिरे हुए हैं। तो एक हो गया ये, एक हो गया ये और एक हो गया ये, तो है ना ये ज़मीन तीन ओर से घिरे हुए हैं, तो इसे क्या, इसीलिए इसे कहते हैं हम लोग Iberian peninsula. Now comes to the जो बाल्कन, बाल्कन पेनिनसुला था उसके बारे में देखेंगे। तो बाल्कन पेनिनसुला ना इसे कहते हैं, इस वाले पार्ट को कहते हैं। तो ये है हमारा जो ये है बाल्कन पेनिनसुला, ठीक है। और इसके कुछ कंट्रीज़ के नाम है, देखो जैसे कि सर्बिया हो गया, यहाँ पे हो गया मॉन्टेग्रो एंड कोसोवो, ठीक है। और ये बोस्निया हर्जोगे हर्जोगोविनिया, नाम थोड़े अजीब से हैं क्योंकि शायद आप पहली बार सुन रहे हो, बट आप देखो, ठीक है। ये बोस्निया हर्जोगोविनिया, ठीक है। फिर यहाँ पे सर्बिया, यहाँ मॉन्टेग्रो कोसोवो, ठीक है, अल्बेनिया, ग्रीस। तो ये सभी कौन से पेनिनसुला में आते हैं? ये सभी आते हैं बाल्कन पेनिनसुला में। और बाल्कन पेनिनसुला में तो आते हैं, बट पेनिनसुला का मतलब क्या मैंने बताया था पेनिनसुला का मतलब मैंने बताया था ऐसा ज़मीन जो तीन ओर से पानी से घिरे हुए हों। तो इसमें तीन ओर, तीन, तीन ओर से किधर से घिरे हुए देखता हूँ मैं। देखो एक इस साइड हो गया, एक इस साइड हो गया और एक इस साइड हो गया। क्लियर है? तो हम लोग ये देख लिए ना कि ये जो है बाल्कन पेनिनसुला, ये भी तीन ओर से पानी से घिरे हुए हैं। ठीक है, क्लियर हो गया आपको। और ये है मेडिटेरियन सी। ठीक है, अब ध्यान रखना ये है मेडिटेरियन सी। अब हम चैप्टर में आते हैं और एक बार पढ़ के फिर से कोशिश करते हैं कि अभी जो हमने देखा इमेज में क्या वो हमें समझ में आया भी या नहीं। ठीक है, थ्री स्मॉलर पेनिनसुला, तीन छोटे छोटे पेनिनसुला। एक था Iberian peninsula, that is Iberia peninsula, वो जो पोर्तुगल वाला था। ठीक है, ये इटाली, इटाली तो मैंने दिखाया ही नहीं, ठीक है, दिखा देता हूँ। और फिर बाल्कन, बाल्कन भी मैंने अभी दिखा दिया। Emerge from the southern margin of the mainland into the Mediterranean Sea. मैंने मेडिटेरियन सी भी अभी आपको दिखाया। Which separates Europe from Africa. और यही जो समुद्र है ना मेडिटेरियन सी, यही ना इस ये अफ-, आ, यूरोप को अलग करता है अफ्रीका से। ठीक है ना। आ, नीचे जो देखोगे ना, देखो, मोरक्को, अल्जीरिया, टूनिसिया, तो ये सभी ना यू-, ये अफ्रीकन कंट्रीज़ है। ठीक है, और अफ्रीकन कंट्रीज से अलग करता है यूरोप को ये मेडिटेरियन सी। ओके, और ये देखो इटाली, इटाली भी तीन ओर से पानी से घिरे हुए हैं ना, तो ये भी एक पेनिनसुला है। The numerous peninsulas, bays, island and fjords give the southern, northern and western Europe a long, irregular and highly indented coastline as the sea frequently extend into the land. The coastline of Europe is estimated at 80,500 kilometer, which is longer than that of Africa. तो यहाँ पे बात बोली गई है कि जो द न्यूमरस पेनिनसुला, बहुत सारे पेनिनसुला हैं, बेज यानी कि समुद्र के किनारा को कहते हैं हम लोग बे, है ना, हम लोग का बे ऑफ बंगाल, तो ऐसे ही बे। आइलैंड, आइलैंड मतलब क्या होता है, एक ऐसा छोटा सा ज़मीन जो चारों ओर से पानी से घिरा हुआ हो, उसे कहते हैं आइलैंड। और है फ्रिजोट्स, फ्रिजोट्स का मतलब क्या होता है, फ्रिजोट्स का मतलब होता है एक लंबा सा और बहुत गहरा बट छोटा सा नदी, ठीक है, जो कि पहाड़ों को चीरते हुए जाता है। जैसे कि आप इस इमेज में देखो, ज़्यादा पानी का जो ये लेंथ है ये ज़्यादा नहीं होता, ये मतलब पतले होते हैं, ठीक है, बट बहुत गहरे होते हैं और बड़े-बड़े चट्टानों पहाड़ों के बीच से होके गुजरते हैं। ठीक है, क्लियर है फ्रिजोट क्या होता है। आगे लिखे हुए हैं कि इसका जो कोस्ट लाइन है ना यूरोप का, वो 80,500 किलोमीटर है। ये कोस्ट लाइन मतलब क्या, चलो वो बताता हूँ अब। आ, ये है यूरोप का मैप, ठीक है, और आप यूरोप के मैप को अगर ध्यान से देखोगे ना तो कितने सारे यहाँ पेनिनसुला हैं। तो ये, ये देखो, जैसे कि यहाँ से अगर स्टार्ट करूँ, यहाँ से, आ, जैसे यहाँ से पूरा मैं स्टार्ट करूँ, फिर यहाँ जाऊँ, फिर ऐसे करके जब पूरा मैं कैलकुलेट करूँगा ना यूरोप का ये कोस्ट लाइन, तो ये टोटल है 80,500 किलोमीटर का कोस्ट लाइन है। ठीक है, क्लियर है।
जो कि अफ्रीका से भी ज़्यादा है, ठीक है। अगर आप साइज़ देखो तो अफ्रीका का साइज़ जो है वो बहुत बड़ा होता है, बट उसका जो कोस्ट लाइन है ना, कोस्ट लाइन के मुकाबले में यूरोप का कोस्ट लाइन ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि बहुत इरेगुलर शेप है कोस्ट लाइन का। देखते हो ना कैसे कैसे पेनिनसुलाज आ जाते हैं बीच बीच में, तो सभी को लेके कैलकुलेट करना होता है ना। चलो आगे देखता हूँ। The major island of Europe are Great Britain, Ireland, Iceland, ठीक है। तो ये सभी कुछ ना बड़े बड़े आइलैंड हुए हैं, ठीक है। ग्रेट ब्रिटेन तो आप जान ही रहे हो, ग्रेट ब्रिटेन, आयरलैंड और आइसलैंड। वैसे मैंने अभी ना आपको बताया था आइलैंड का मतलब क्या होता है। आइलैंड का मतलब होता है एक ऐसा ज़मीन जिसके चारों ओर पानी हो, ठीक है। तो देखो ये जो है ना, ये ग्रेट ब्रिटेन है, ठीक है। अगर हम इसमें आ, ये जितने भी है सभी को मिला दो ना, तो ये हो जाती है, ये कहलाते हैं ग्रेट ब्रिटेन, जहाँ पे लंदन लिखा हुआ है ना ये। तो आप बोलोगे सर ये कहाँ पे पानी से घिरे हुए हैं, तो आप देख लो ये पानी से घिरे हुए हैं ना चारों ओर, ठीक है। दूसरा था आयरलैंड, तो आयरलैंड देखो ये है ग्रीन वाला, ठीक है। और तीसरा था आइसलैंड, तो आइसलैंड भी देखो ये चारों ओर पानी से घिरे हुए हैं ना, तो इसीलिए इसे कहते हैं आइसलैंड। और ये तीन सबसे बड़े आइलैंड है यूरोप के, और कुछ छोटे छोटे आइलैंड है, अब उन्हें देख लेते हैं। द स्मॉलर आइलैंड इंक्लूड, इसका नाम है Corsica, Crete, Faroe, Orkney, Shetland, Scilly, फिर है सीडीनिया, ठीक है, इसे कहते हैं सर्डिनिया। ये सारे आइलैंड्स हैं, ठीक है। मैं आपको ना मैप में शो कर देता हूँ ताकि ज़्यादा क्लियर हो जाए आपको। तो सबसे पहला जो था वो था कॉस्का। तो आप देखो यहाँ पे देख लो, C O R S I C A, Corsica. तो यहाँ पे आपको दिखा इटाली के नीचे, ठीक है, एक दिख गया कॉर्सिका। और दूसरा था, आ, दूसरा का नाम था क्रीट। और क्रीट जो है देखो आपको पहला तो दिख गया नहीं यार कॉर्सिका, और दूसरा था क्रीट। क्रीट यहाँ पे है जो कि ग्रीस के पास है। फिर था आ, फेरो, फेरो आपको यहाँ पे मिलेगा डेनमार्क के पास। तो देखो आपको दिखा यहाँ पे F A E R O E, Faroe Island, Denmark के पास है ये, ठीक है। और उसके बाद है ऑर्कनी। ऑर्कनी देख लो यहाँ पे, यहाँ पे इंग्लैंड के पास है ये ऑर्कनी आइलैंड, दिख रही है ऑर्कनी आइलैंड, क्लियर है। आ, फिर है सेटलैंड, सेटलैंड है यहाँ पर, चेक करो आप, ये रहा, ठीक है, ये है सेटलैंड जो कि यूनाइटेड किंगडम के पास है, यानी कि इंग्लैंड का, इंग्लैंड के पास है ये आइलैंड, ठीक है। फिर है सिसले, तो सिसले है यहाँ नीचे, आ, सिसले, सिसले, सिसले यहाँ इटाली के पास है ना, S I C I L Y, Scilly island, ये है इटाली के पास, क्लियर। और आ, सर्डीनिया, सर्डीनिया जो है वो ये भी इटाली के पास है, देख लो यहाँ सर्डीनिया, ठीक है, आ, सिसले के पास ही है ये सर्डीनिया, और ये भी इटाली का ही आइलैंड है, ठीक है। तो सारे आइलैंड को हमने देख लिया ना। आ, इनके नाम है Corsica, Crete, Faroe, Orkney, Shetland, Scilly, Sardinia.
Clear till up to here? <laughs> ठीक है, आई होप आपको यहाँ तक एक चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। एक चैप्टर क्या, एक पेज, ठीक है, समझ आ गया होगा। और नेक्स्ट Video में मैं कंटिन्यू करूँगा, जो पार्ट टू बनाऊँगा उसमें मैं यहाँ से बाउंड्रीज़ की यूरोप जो है उसका बाउंड्री किससे किससे टच करता है, तो ये सारी चीज़ों को हम पढ़ेंगे, ठीक है। पर वो पार्ट टू में मैं कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। तो पार्ट टू Video आप कैसे अवेल करोगे, तो पार्ट टू Video के लिए ना आपको नीचे दिए गए एक WhatsApp नंबर है, वहाँ पर जाकर आप मुझे मैसेज करना, ठीक है। मैं आपको वहाँ पे पार्ट टू Video प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है। So thank you so much for watching this video. अगर आप यहाँ तक देख लिए हो Video को तो आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कि एक पेज पढ़ के क्या आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ रही है, आपको कैसा लगा एक पेज पढ़कर, हाँ, मज़ा आया ना, बहुत कुछ सीखने को मिला, ठीक है। आप मुझे प्लीज़ बताना कमेंट सेक्शन में अपना थॉट, अगर समझ में नहीं आया तो वो भी आप मुझसे शेयर करना, ठीक है। तो चलो अब मैं मिलता हूँ ना आपसे नेक्स्ट Video में, ओके, नेक्स्ट Video में यानी कि नेक्स्ट पार्ट में। तो उसके लिए आपको जाके डिस्क्रिप्शन चेक करें आप, और वहाँ पे एक नंबर मिलेगा, आप मुझे कांटेक्ट करें, ठीक है। Thank you so much for watching this video till here and all the best for your exams.